जिस तरीके से खुशियां मना रहे हैं, उन्हें लग रहा है जैसे केस ही समाप्त हो गया हो, अब manish kashyap फिर से कभी जेल नहीं आ सकता। इस पर क्या टिप्पणी करना चाहेंगे?
एक बात समझिए, बेल होने का मतलब ये नहीं है कि आप पे केस हटा लिया गया और आप बाल बाल बरी हो गए।
हम्म।
बेल का मतलब होता है कि आपको न्यायालय ने इसलिए छोड़ा है कि अपने साक्ष्य को आप कलेक्ट करें, अपना डिफेंस लाए न्यायालय में और ये साबित करें कि हाँ आप दोषी नहीं हैं। manish kashyap पे जो भी बिहार सरकार के केस लाए गए थे इकोनॉमिकल ऑफेंसेस का, ईओयू यूनिट्स का, उन सब में उनकी रिहाई हो चुकी है।
हम्म।
लास्ट बेल जो इनका कल हुआ है, अभी उसमें ऑर्डर प्रोनाउंस नहीं हुआ है ऑनरेबल हाई कोर्ट का, संभवतः आज हो गया होगा तो कल manish kashyap बाहर रहेंगे।
कल तय है या फिर इसमें भी देरी हो सकती है?
नहीं नहीं तय अब ये नहीं, आज अगर चार बजे के बाद जज साहब साइन कर दिए होंगे ऑर्डर शीट पर और अगर ये फैक्स कल सिविल कोर्ट में आ गया होगा तो कल वो बाहर हो जाएंगे, अदरवाइज अगर कल आएगा तो परसों बाहर रहेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब चूंकि बेल हो गया तो फिर रखने का औचित्य कुछ नहीं है।
जैसा कि एनएसए जैसा जो आरोप लगाया जा रहा था उसे हटा दिया गया है, ये खुशी की बात है जो हटा दिया गया है, लेकिन जिस तरीके से इसमें महीनों का टाइम लगा उसे आप कैसे देखते हैं? क्या इतना टाइम लगना उचित था?
देखिए, जब भी कोई बंदी को डिटेंशन किया जाता है, रोका जाता है कहीं, एनएसए कोई केस नहीं होता है।
हम्म।
एनएसए होता है कि अगर आप पर कोई इस तरह का आरोप लगाया गया है कि आपके बाहर आने से शांति भंग हो सकती है या समाज में कोई इस तरह का मैसेज जाएगा कि माने न्यूसेंस क्रिएट हो जाएगा, तो आपको किसी एक प्लेस पर रोक दिया जाता है।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
रोकने की अवधि तीन महीने की होती है, फिर उसको एक्सटेंड करके छः महीने तक या एक साल तक किया जा सकता है। मनीष साहब भी यही हुआ था, तो पहले नाइन्टी डेज़ के लिए उनको एनएसए रखा गया था उनको। तो एनएसए टीम जो होती है उसमें एक ऑनरेबल हाई कोर्ट के जज भी होते हैं जो चेन्नई के थे वो, और बाकी वहाँ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं। एक टीम गठन किया जाता है जो एनएसए लगाता है उनकी एक्टिविटीज़ को देखते हुए।
हम्म।
ऐसा ही हुआ था। तो जो तीन महीने का टेन्योर था ये पूरा हुआ।
अच्छा।
सरकार को ये लगा कि नहीं ये तीन महीना कम नहीं है, हो सकता है इनका निकलने के बाद और भी कुछ हो जाए या दंगा फैल सकता है या हल्ला गुल्ला या न्यूसेंस हो सकता है। बड़ी बात यह कि अब तो एनएसए हट चुका, तो उसके कारणों की समीक्षा करने का अब ये वक्त नहीं रहा।
हम्म। इसलिए भी है सर क्योंकि अभी भी लोग एनएसए जैसे ही सुनते हैं इसको राजद्रोह या फिर देशद्रोह जैसा केस में से रिलेट कर, कर पाते हैं, इसलिए लोगों तक इस लहर में उनको उन तक बात सही पहुंचनी चाहिए।
बट नेचुरली कि एनएसए भाई द्रोह का ही मामला है, राजद्रोह का हो चाहे देशद्रोह का हो, लेकिन ये एनएसए उस, उस संदर्भ में ही लगाया जाता है जब किसी से राज्य को या देश को खतरा हो, तभी एनएसए लगता है।
अच्छा।
तो अब एनएसए उन पे जो लगाया गया वो गलत था या सही था, लेकिन टेन्योर पूरा करने के बाद ही वो एनएसए खत्म हुआ। ऐसा नहीं कि एनएसए वो गलत कह के हटा दिया गया था, ऐसा नहीं था, वो टेन्योर पूरा किया गया। रही बात तमिलनाडु बेल का, तो तमिलनाडु में पुलिस चार्जशीट सबमिट टाइम पर नहीं कर पाई, इसलिए वन सिक्स सेवन का उनको लाभ मिला और वहाँ से बेल हुआ। तो अब ट्रायल चलेगा, देखा जाएगा फिर उसमें।
manish kashyap के समर्थकों में बहुत सारी समझिए कि खुशियों का माहौल है। जिस तरीके से खुशियां मना रहे हैं उन्हें लग रहा है जैसे केस ही समाप्त हो गया हो, अब manish kashyap फिर से कभी जेल नहीं आ सकता। इस पर क्या टिप्पणी करना चाहेंगे?
एक बात समझिए, बेल होने का मतलब ये नहीं है कि आप पे केस हटा लिया गया और आप बाल बाल बरी हो गए।
हम्म।
बेल का मतलब होता है कि आपको न्यायालय ने इसलिए छोड़ा है कि अपने साक्ष्य को आप कलेक्ट करें, अपना डिफेंस लाए न्यायालय में और ये साबित करे कि हाँ आप दोषी नहीं हैं।
क्या लगता है म- manish kashyap जी, मैं एक पत्रकार हूँ, जिस तरीके से हैं, वो क्या सिद्ध कर पाएंगे अपनी केस को कि मैं, मैं, मैं मेरी जो गलती है जो वो, वो नहीं है चीज़ में इन्वॉल्व?
अगर मान अगर वो सिद्ध ना कर पाए तो क्या जेल में ही रहेंगे वो? हर आदमी जब भी कोई संगीन अपराध में या अपराध में जेल जाता है तो पहला काम तो बेल लेता है वो, तो बेल मिलता है अपने डिफेंस के लिए।
हम्म, फिर क्या होगा? हम्म, हम्म।
अभी भी आप आइज ऑफ लॉ में हैं, कानून के नज़र में आप हैं अभी, और कानून का आप उल्लंघन नहीं कर सकते हैं, तो बेल तो एक प्रोसेस है।
जो बेल मिलता है सर, तो वो कितने दिनों तक वैलिड डेट, इसमें भी कुछ ऐसा होता है क्या?
ये डिपेंड करता है न्यायालय पर कि न्यायालय में ट्रायल कब शुरू होता है, पुलिस चार्जशीट कब सबमिट करती है, सबमिट कर दी ट्रायल शुरू होगा, गवाही शुरू हो जाएगी।
अच्छा, अच्छा।
जब गवाही शुरू हो जाएगा उसका आर्गुमेंट होगा, बहस होगा, दोनों पक्ष के वकील बहस करेंगे। बहस में manish kashyap के वकील हम लोग ये प्रूफ करेंगे कि भाई इन पर कोई अपराध साबित नहीं हो रहा है या प्रोसिक्यूशन जो है अपराध साबित नहीं करने में सक्षम नहीं है। अगर न्यायालय समझेगा कि हमारी बात सही है तो बरी कर देगा फिर उसको।
ज़्यादातर जो म- manish kashyap का जो केस है या उन पर जो केस है, ये पत्रकारिता में इन्वॉल्व होने की वजह से, किसी को न्याय दिलाने के लिए या किसी मुद्दा पर बात करने के लिए गए हुए ग्राउंड जीरो पर से ही केस उन पे आया है। तो ऐसे में और लोगों को भी मैं जो पत्रकारिता कर रहे हैं, मैं उनके लिए कुछ
देखिए, आप अगर पत्रकारिता कर रहे हैं तो सच को दिखाइए, ठीक है।
हम्म, हम्म,
कोई इस तरह की चीज़ को या पत्रकार को हमेशा सहनशील होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए और जो सच्चाई है वो दिखाइए।
हम्म,
आप पत्रकारों को धमकी नहीं देना है। हम देखते हैं कभी कभी पत्रकार स्कूल में घुस जाते हैं और प्रिंसिपल्स को, टीचर को टॉर्चर करते हैं कि आपको ये पढ़ाना नहीं आता, वो पढ़ाना नहीं आता।
हम्म,
अगर वो टीचर, अभी देखे थे क्योंकि एक टीचर का इंटरव्यू ले रहे थे वो, और वो टीचर ही दो सवाल उनसे पूछते पत्रकार से, पत्रकार साहब साफ हो गए।
हम्म, हम्म,
तो अगर आप सक्षम हैं तो पत्रकारिता करिए, वरना घर में बैठिए।
हम्म,
लोगों को मनोरंजन करने के लिए, बहुत लोग ऐसे भी हैं जो यूट्यूब से मनोरंजन करते हैं, लेते हैं पॉलिटिकल इशू, लेकिन वो मनोरंजन के पात्र बन जाते हैं और लोग उस मजा इस पर नहीं लेते कि आपने क्या कंटेंट दिया है, मजा लेते हैं उस पत्रकार के बोलने, उसके स्टाइल पे लोग हंसते हैं।
हम्म, जी बिल्कुल।
तो उस आपकी पत्रकारिता जो है वो तो गौण है ही, आपके ट्यूब यूट्यूब चैनल का ही बदनामी उसमें हो रहा है। तो जब आप कुछ ला रहे हैं कंटेंट्स इंटरव्यू के लिए तो आपके पास एक होना चाहिए कुछ।
चलिए, छोटे सा, म, छोटा सा म, सवाल था हमारा कि इसे म, बहुत दिनों से देख रहे हैं, दम बीते दस दिनों से म, मैं देख रहा हूँ कि manish kashyap आज आ रहे हैं, कल आ रहे हैं। इस विषय पर मैं बस म, सर से म, बात करना उचित समझे, इसलिए अ, हमारी बातचीत SK मिश्रा सर से हुई। बाकी इन सारी चीज़ों पर आपकी क्या राय है जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।